जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक हो गए। इस वीडियो के अंदर हम लोग आपके लिए लेके आ रहे हैं चैप्टर नंबर 17, जिसके बहुत ज़्यादा आप लोगों ने हमें कमेंट्स भी किए थे और आज से हमारा ये चैप्टर नंबर 17 जो टारगेट होगा और इंशाल्लाह जल्द अज़ जल्द हम इस चैप्टर को आपके लिए कंपाइल करके <clears throat> अच्छा 17.1 है, उसकी पहली एक्सरसाइज है 17.1 चैप्टर नंबर 17, उसकी पहली एक्सरसाइज 17.1 और उसमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो कह रहे हैं एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कीजिए ABC से, जिसके तीन वर्टिसेस होंगे, एक वर्टेक्स A, एक वर्टेक्स B और एक वर्टेक्स C। आपको नीचे कुछ इन्होंने 7 के करीब पार्ट्स दिए हुए हैं। हर एक पार्ट के लिए उन्होंने अलग अलग आपको इन्फॉर्मेशन दी हुई है और उन्हीं इंफॉर्मेशंस को यूज़ करते हुए हम आज की इस वीडियो के अंदर देखेंगे कि हम ट्रायंगल खुद से अगर बनाना चाहें तो कैसे बनाते हैं। तो पहला क्वेश्चन और उसके पहले दो पार्ट्स जो है, ये दोनों पार्ट्स बिल्कुल एक ही जैसे हैं। हम उनमें से एक ट्राई करते हैं, दूसरा हम आपकी प्रैक्टिस के लिए छोड़ते हैं ताकि आप खुद उसको प्रैक्टिस कीजिए। पहले क्वेश्चन के अंदर, हाँ सॉरी, पहले पार्ट के अंदर वो कह रहा है AB एक लेंथ दी हुई है 3.2 सेंटीमीटर्स, तो मैं ये साथ लिख लेता हूँ दैट आपके पास है measurement AB equals to 3.2 centimetres. फिर इसी तरह दूसरी लेंथ आपको दी हुई है measurement BC equals to 4.2 centimetres, measurement BC equals to 4.2 centimetres and final जो आपको मेजरमेंट दी हुई है वो मेजरमेंट CA है 5. CA equals to 5.2 centimetres. 3.2 centimetres, 4.2 centimetres and 5.2 centimetres. याद रखिए जब आपको तीनों लेंथ्स दी हुई हों तो वो ट्रायंगल बनाना सबसे आसान है। आप इनमें से कोई भी एक लेंथ कंसीडर कर लीजिए। सपोज मैं आपके अभी के लिए मैं लेंथ AB suppose कर लेता हूँ सबसे पहली। तो आप क्या कीजिए, जो जो कुछ यहाँ पे आप ड्रा करते जाओ वही वही कुछ आप साथ साथ लिखते जाओ, आपके पास ये ट्रायंगल 3 से 4 स्टेप्स के अंदर कंपाइल हो जाएगी। तो पहला स्टेप आप क्या ले रहे हो, फर्स्ट स्टेप के अंदर ऑब्वियसली ये सोल्यूशन होगा। चले मैं लिख देता हूँ solution. Initially take a length of length AB of 3.2 centimetre. जैसा कि उन्होंने हमें खुद बोला है कि 3.2 सेंटीमीटर्स की एक लेंथ लीजिए। मेरे पास रूलर या स्केल नहीं है तो मैं वैसे ही ले रहा हूँ। आप इसी तरह आपके पास स्केल होगा, स्केल के ऊपर रीडिंग सेंटीमीटर्स का भी आपको पता होगा, तो 0 से लेके आप 3.2 सेंटीमीटर्स जहाँ पे आ रहा होगा वहाँ पर एक पॉइंट लगा लीजिएगा। ये पॉइंट आपका 0 को शो कर रहा होगा और आप स्केल रखेंगे तो आपके पास कहीं यहाँ तक सपोज आ जाता है 3.2 सेंटीमीटर्स। तो इससे आप पॉइंट B का नाम दे दीजिए और इसको A का नाम दे दीजिए, फिर इन दोनों पॉइंट्स को आप ज्वाइन कर दीजिए, आपके पास आ जाएगी length AB which is 3.2 centimetres. ये हमने आपके सामने पहला स्टेप ले लिया, take a length of 3.2 centimetres. उसके बाद दूसरी रीडिंग देखिए तो वो आपको नजर आ रही है BC which is equals to 4.2 centimetres. तो आप B को सेंटर मानते हुए 4.2 सेंटीमीटर्स की एक आर्क ड्रा कर लीजिए। क्या चीज? एक आर्क ड्रा कर लीजिए। 4.2 सेंटीमीटर्स तक आप खोल लीजिए उस रोम्बस को, कॉम्पस को, जो आप उसे बोलते हैं, प्रकार एक्चुअली उसे बोलते हैं उर्दू के अंदर। तो आप वो प्रकार जो है वो 4.2 सेंटीमीटर्स तक रूलर के ऊपर रख के, स्केल के ऊपर, आपके पास ऐसे स्केल होगा, जैसे मानो यही स्केल है, आप इस स्केल के ऊपर से प्रकार को खोलेंगे तो 4.2 जितना भी आ रहा है उस प्रकार को उतना खुला रहने दीजिए। और बी को सेंटर मानते हुए, क्योंकि आपने BC बनाना है, बी को सेंटर मानते हुए 4.2 सेंटीमीटर तक लॉन्ग एक आर्क आप ड्रा कर लीजिए। सपोज मेरे पास 4.2 सेंटीमीटर यहाँ पे आ रहा है और उस प्रकार से मैंने एक आर्क ड्रा कर ली, बी को सेंटर मानते हुए 4.2 सेंटीमीटर की मैंने एक आर्क जो है वो ड्रा कर ली। दूसरे नंबर पे मैं यही लिखूंगा, taking B as a centre, हाँ सॉरी, इससे अच्छा है क्योंकि स्टेटमेंट में को थोड़ा सा चेंज कर लेता हूं, taking an arc of 4.2 centimetre from B as a centre. तो B को सेंटर मानते हुए, इस चीज को सेंटर मानते हुए मैंने 4.2 सेंटीमीटर की एक आर्क ड्रा कर ली जो मेरे पास ये आ गई। तीसरी लेंथ आपके पास CA है। अब आप इसी तरह जैसे ये आपने दूसरी लेंथ ड्रॉ करी है, taking an arc of 4.2 centimetre by considering B as a centre, बिल्कुल इसी तरह अभी आप 5.2 सेंटीमीटर तक उस आर्क को ओपन कीजिए और A को सेंटर मानते हुए 5.2 सेंटीमीटर का एक आर्क जो है वो ड्रा कर लीजिए। और वो कहीं आप इसको अगर सेंटर मानेंगे तो वो कहीं यहाँ तक आएगा आपके पास इस तरह से। अब देखिए ये दोनों, पहले ये स्टेप लिख लीजिए, taking an arc of 5.2 centimetres from A as a centre.
अब ये देखिए, तो ये दोनों जो आपने आर्क्स जो है ड्रा करी हैं, ये दोनों आर्क्स कहीं ना कहीं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हूँ। सपोज ये नहीं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही, जैसे मैंने पहले बनाते हुए आर्क सपोज यहाँ से यहाँ तक ही खींची होती, सिर्फ यहाँ से यहाँ तक ही, और दूसरी आर्क जो है वो यहाँ तक होती, तो ये दोनों तो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रहे। आप क्या कीजिए, वापस बी पे जाइए, सेंटर पे, और वही 4.2 सेंटीमीटर्स की उसी प्रकार को दोबारा ओपन कीजिए और इसको स्ट्रेच कर लीजिए। यहाँ से ऑब्वियसली फिर ये आगे या नीचे तो जा ही सकती है, तो यहाँ तक चले जाएगी, तो वो दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर लेंगी। और अगर कहीं इंटरसेक्ट नहीं करते तो वो हम अगले क्वेश्चंस पे जाके आपको वो भी समझाएंगे। वो केस कौन सा होगा, एम्बिगुअस केस होगा, जहां पे या तो दो ट्रायंगल्स बन रही होंगी या फिर कोई ट्रायंगल बन ही नहीं पाती। तो अगर वो इंटरसेक्ट नहीं कर रही होंगी तो वो एम्बिगुअस केस होगा, वहां पे ट्रायंगल नहीं बनती। खैर अभी तो कर रही है एक दूसरे को इंटरसेक्ट, और अगर ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं तो जहां पे ये इंटरसेक्ट कर रही हैं आप उस पॉइंट को पॉइंट सी का नाम दे दीजिए, और पॉइंट सी को आप ए से भी ज्वाइन कर दीजिए, और पॉइंट सी को आप रूलर यानी स्केल को रखते हुए बी से भी ज्वाइन कर दीजिए। तो आपके पास जो है वो रिक्वायर्ड ट्रायंगल ABC बन जाएगी। लेकिन इस जो थर्ड स्टेप के अंदर आपने लिखा है taking an arc of 5.2 centimetres from A as a centre it cuts, आप देख रहे हैं कि ये कट कर रही है या इंटरसेक्ट कर रही है, तो आप ये भी इंफॉर्मेशन साथ ही दे दीजिए, it cuts the arc at C। तो इस पॉइंट को मैंने नाम C का दे दिया। तो फोर्थ और फाइनल स्टेप जो होगा उसके अंदर आप ले लिखिए joining A to C and B to C। Joining या ज्वाइन खाली लिख सकते हैं, join C to A and to B, यानी C को आप A से भी ज्वाइन कीजिए। तो पहले मैं C को A से एक स्ट्रेट लाइन के जरिए ज्वाइन कर रहा हूं, तो ये बन गया, और फिर इसी तरह C को मैं B से भी ज्वाइन कर देता हूं, तो this is your required triangle. Finally आप ये लिखिए रिक्वायर्ड ट्रायंगल ABC। और आपने देखा कितना आसान है इन ट्रायंगल्स को बनाना। बिल्कुल इसी तरह से आप इसका जो दूसरा पार्ट है इस क्वेश्चन का वो खुद से ही कर लीजिए, और अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप हमें ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा, मैं आपके लिए वो भी, मेरे ख्याल में कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं, बहुत ही सिंपल है। हाँ, मूव करते हैं इसके नेक्स्ट थ्री पार्ट्स की तरफ, पार्ट 3, पार्ट 4 एंड पार्ट 5। तो ये तीनों ही पार्ट्स जो हैं वो एक ही जैसे, और इन पार्ट्स के अंदर क्या किया हुआ उन्होंने, दो लेंथ्स दी हुई है आपको और एक एंगल बनाने के लिए कहा हुआ है। इससे पहले जो दो पार्ट्स थे उसके अंदर दोनों के अंदर दो लेंथ्स दी हुई थी, लेकिन अब जो हमें दिया हुआ है इसके अंदर हमें क्वेश्चन नंबर 1 के नेक्स्ट जो 3 पार्ट्स होंगे फ्रॉम पार्ट 3 to 4 and 5, यानी तीन पार्ट्स के अंदर आपको दो लेंथ्स दी हुई होंगी और एक एंगल दिया होगा और उस एंगल और लेंथ्स को यूज़ करते हुए हमें एक ट्रायंगल बनानी है। मैं इसके लिए इसमें से भी आपके लिए कौन सा पार्ट, कोई भी एक ट्राई कर लेते हैं। चलें मानो इसका थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ तीनों सेम है। मैं क्वेश्चन नंबर 1 का थर्ड पार्ट आपके लिए ट्राई करता हूं जिसमें दिया हुआ है AB equals to 4.8 centimetre. ये पार्ट है थर्ड जिसमें मेजरमेंट AB जो है वो दिया हुआ है 4.8 centimetre and measurement BC equals to 3.7, BC is equals to 4.7, actually 3.7 है, हाँ, वैसे मैंने 4.7 भी नहीं लिखा था, 3.7 centimetres and AB equals to 4.8 centimetre यही है, और BC equals to 3.7 centimetres यही है, and angle B equals to 60, measurement angle B, sorry measurement नहीं, just angle B equals to 60 degree. अच्छा, इसके लिए आपको एंगल्स जो हैं वो बनाना आने चाहिए। एंगल हमारे पास सबसे आसान एंगल वैसे 60 डिग्री का बनाना होता है। 60 डिग्री का एंगल आपको पूछा जा सकता है, 90 डिग्री का पूछा जा सकता है, 120 डिग्री का पूछा जा सकता है, 75, 45, 30 एंड 105 मैक्सिमम ये एंगल्स आपको पूछे जा सकते हैं। तो इन एंगल्स को बनाना भी मैं अभी आपको इस क्वेश्चन के बाद वो भी सिखाता हूँ। सिखाना क्या, हम मिलजुल के करते हैं। वो एंगल्स भी हम अभी बनाते हैं, सीखते हैं कि किस तरह से एंगल बनाए जाते हैं, लेकिन अभी के लिए हमें 60 डिग्री का एंगल बनाना तो वो इसी क्वेश्चन के अंदर साथ ही हम बनाते हैं। चले देखते हैं कि ये अगर हमें जब दो लेंथ्स और एक एंगल बनाने के लिए दिया हो तो हम उसको किस तरह से ट्रायंगल डिजाइन करते हैं। बिल्कुल उसी तरह सोल्यूशन में सबसे पहले आप वो लेंथ ले लीजिए जिस लेंथ के ऊपर आपको एंगल बनाना हो। तो देखिए आपको एंगल कहाँ पे बनाना है, ए बी के ऊपर, तो आप बी सी भी ले सकते हैं और ए बी, क्योंकि ए बी के अंदर भी बी इन्वॉल्व है और बी सी के अंदर भी बी इन्वॉल्व है। तो मैं मानो उसी तरह सबसे पहले स्टेप के अंदर क्या ले रहा हूं, टेक अ लेंथ ऑफ, हाँ लेंथ भी लिखा जा सकता है, लाइन सेगमेंट भी लिखा जा सकता है, तो जो आपके लिए आसान हो आप वैसा लिख लीजिए। मैं नॉर्मली लाइन लेंथ ही लिखता हूं, लेकिन आप लोग लेंथ भी लिख सकते हो, लाइन सेगमेंट भी लिख सकते हो। So take a length of 4.8 centimetres, length AB of 4.8 centimetres. तो देखिए ये यहाँ से लेके बिल्कुल उसी तरह आप स्केल्स पे मेजर करोगे तो ये आपके पास कुछ A और B, मानो ये 4.8 सेंटीमीटर्स ही है।
तो भैया वो स्केल तो आपके पास होगा ना, दो पॉइंट्स तो आप ड्रा कर ही सकते हो, 0 से लेके 4 पॉइंट आगे 8, वो छोटे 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 कुछ लाइंस लगी हुई होती है स्केल के ऊपर, तो वो सेंटीमीटर्स होते हैं। तो आप वो काउंट करने के बाद 1 2 3 4 5 6 7 8 जहाँ पे आ रहा हो वहाँ पे एक डॉट लगाइए और एक 0 पे डॉट लगाने के बाद उन दोनों को आप ज्वाइन कर दोगे तो आपके पास लेंथ बहुत सिंपल है, आप लोग इससे तो फेमिलियर ही होंगे। अच्छा, वो लेंथ हमने ले ली। दूसरे नंबर पे वो क्या कह रहे हैं, measurement BC equals to 3.7 centimetre, लेकिन उससे पहले मैं क्या करता हूं, एंगल B ले लेता हूं 60 डिग्री का। Make an angle of 60 degree at B। तो दूसरे स्टेप के अंदर मैं लिखता हूं make an angle of 60 degree at B। तो B point मेरा ये था, इसके ऊपर 60 डिग्री का एंगल कैसे लेते हैं। देखिए आप यहाँ पे वही प्रकार को थोड़ा सा खोल लीजिए, थोड़ा सा ओपन कर लीजिए। मानो आपने इतना ओपन किया और B को सेंटर मानते हुए एक आर्क सेमी सर्कल ड्रा कर लीजिए। सेमी सर्कल से मेरा मतलब होता है हाफ सर्कल, एक आधा सर्कल बना लीजिए। फिर जहां पर इसने लाइन सेगमेंट को पहले इंटरसेक्ट किया उस प्रकार को जितना खोला हुआ, बाय the way एहतियात कीजिएगा, उसको दोबारा डिस्टर्ब नहीं करना, कम या ज्यादा नहीं करना। सेमी सर्कल जिस रेंज से आपने सेमी सर्कल बनाया है उस रेंज को, उस प्रकार की उस रेंज को मानो मैंने ऐसे रखा और इस तरह से ड्रा किया। अब ये प्रकार को मैं इधर आगे आगे पीछे नहीं कर सकता, वो जितना खुला हुआ है उसको उतना ही खुला रहने दीजिए, अदरवाइज फिर आपके एंगल सही नहीं बनेंगे। तो ये एक छोटी सी आपने वो एहतियात होती है वो बरतनी है। खैर आपने जितना खोला उसके बाद यहाँ पे पॉइंट आप रखिए और उसी रेंज के साथ आप इसको इंटरसेक्ट कीजिए। तो जहां पर ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे होंगे, ये पहला एंगल जो बना होगा, पहला जहां पे इंटरसेक्शन हो रहा होगा वो होगा आपका 60 डिग्री का एंगल। तो ये वाले पॉइंट और पॉइंट बी, इन दोनों को ज्वाइन करें, स्केल रख के आपके पास एक स्ट्रेट लेंथ बन जाएगी जिसको आपने 60 डिग्री का एंगल बना लिया। इसको आपकी मर्जी है, जहां तक मर्जी आप स्ट्रेच कर लें, बहुत आगे तक भी ले जा सकते हैं, बहुत कम भी नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट उतना होना चाहिए जितनी आपके पास नेक्स्ट लेंथ हो। अब आपने एंगल बनाया बी पे और इसके बाद थर्ड जो आपकी पास सेकंड लेंथ रह गई है वो कितनी है, 3.7 सेंटीमीटर्स की। लेकिन वो बनानी कहां से आपने, बी से लेके सी तक, आपने पॉइंट ए को डिस्टर्ब बिल्कुल भी नहीं करना। बी से सी तक लेंथ चाहिए और लेंथ कितनी चाहिए, 3.7 सेंटीमीटर्स की। तो मानो आपको बी को ही सेंटर रख के, <clears throat> centre मानते हुए बी को ही उसी प्रकार को 3.7 सेंटीमीटर तक ओपन करना है और एक आर्क आपने ड्रा कर लेनी है। तो आप यहां पे लिखिएगा take an arc of 3.7 centimeters, taking as a center from B as center। ये बिल्कुल उसी तरह ही है जैसे आपने अभी पिछले क्वेश्चन में सीखा। तो यहाँ पे रखेंगे तो 3.7 सेंटीमीटर सपोज यहाँ पे कहीं पे आएगा और आपने इस तरह से एक आर्क बना ली 3.7 सेंटीमीटर का, और it cuts the length at C, point C के ऊपर इसने जहां पे ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हो उसको आप पॉइंट C का नाम दे दीजिए। फाइनली और लास्ट स्टेप आपका क्या होगा, आप ज्वाइन कर दीजिए C को A के साथ, ज्वाइन C to A। अब C को इस पॉइंट पे जहां पे ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं इस पॉइंट को A के साथ अगर आप ज्वाइन कर देते हैं तो आपके पास रिक्वायर्ड ABC triangle बन गया। देखिए ABC, this is required triangle ABC। तो ये भी बहुत ही सिंपल सा काम था। जब आपको एक एंगल दिया हुआ हो और दो लेंथ्स दी हुई हो और आपने एक ट्रायंगल डिजाइन करना हो तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले एक लेंथ लीजिए, उनमें से एक वर्टेक्स के ऊपर लाइन सेगमेंट के जो एक वर्टेक्स के ऊपर एंगल बनाइए, फिर उसी को सेंटर मानते हुए तीसरे स्टेप के अंदर आपने क्या करना है, एक आर्क जितनी लेंथ दी हुई है उतना आर्क ओपन करके उसी जो आपने रे खींचा हुआ है बी से लेके, चलो इसको एक्स का नाम भी दे दो, बी से लेके एक्स तक जो रे बन रहा है उस रे को वो जहां पे आपका आर्क जो है 3 पॉइंट कितना था 3.7 सेंटीमीटर्स का, वो जहां पे इंटरसेक्ट करें उसको पॉइंट सी का नाम दीजिए और सी को ज्वाइन कर दीजिए वापस ए के साथ, आपके पास ट्रायंगल बन जाएगी ABC। बिल्कुल इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 4 भी है और इसी तरह क्वेश्चन नंबर 5 भी है। इस क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर सिर्फ दो चीजें चेंज होंगी, एंगल्स जो है वो दिए हुए, एक एंगल आपको 60 डिग्री का जो अभी हमने कर लिया, दूसरा एंगल 75 डिग्री का है और एक एंगल दिया हुआ है आपको 45 का। तो क्यों ना मैं क्वेश्चंस करवाने की बजाय आपको सिर्फ उनके एंगल्स जो हैं वो बता देता हूँ वो कैसे बनेंगे। बिल्कुल इसी तरह से ही जैसे अभी हमने 60 डिग्री का एंगल बनाया, आप लोग ऐसे ही जितनी भी लेंथ उन्होंने कही होगी एक लेंथ ले लीजिए ए से बी तक, और मानो उन्होंने हर ए से सी ले लीजिएगा क्योंकि उन्होंने 75 बोला है, मैं सी ले लेता हूँ। तो एंगल 75 उन्होंने वर्टेक्स सी के ऊपर बनाने के लिए बोला है, तो आपके पास ए सी जो है या सी ए जो है वो 3.5 सेंटीमीटर दिया हुआ था, तो इसको ले लीजिए C से A और C से A, C के ऊपर 75 का एंगल है। बिल्कुल उसी तरह से आप परकार को थोड़ा सा ओपन कीजिए, एक सेमी सर्कल ड्रा कीजिए, वो कुछ ऐसा आएगा। परकार को डिस्टर्ब नहीं करना बिल्कुल भी, और उसी वाइड या जितना वो खुला हुआ है उसी के साथ आप उसे इंटरसेक्ट कीजिए तो वो कहीं यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा। ये जो एंगल बनेगा ये 60 का होगा, ये वाला जो एंगल होगा 0 डिग्री का, और ये वाला जो एंगल होगा 60 डिग्री का, क्योंकि अभी अभी हमने 60 का ड्रा किया था। अब एंगल हमें चाहिए कितना, 75 का, तो 60 के बाद एक और एंगल अगर लेंगे तो वो होगा आपके पास, यहां तक 60 हो गया, यहां तक हो गया, उसी प्रकार को उतना ही खुला रहने देना है, तो यहां तक हो जाएगा आपके पास 60 प्लस 60 120। अब 120 का अगर हाफ करते हैं, 60 और 120 का हाफ करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा 90। देखिए 60 plus 120 divided by 2 that is equals to 180 over 2 which is equals to 90 degree। तो अगर आपको 90 का एंगल बनाना है तो 60 का एंगल लीजिए, 120 का एंगल लीजिए, इन दोनों एंगल्स का हाफ कर लीजिए तो 90 बनेगा। अब हाफ कैसे करते हैं, हाफ यहाँ पर उसी प्रकार को जो जितना खोला हुआ है और यहाँ पर रख के एक आर्क बनाइए और यहाँ पर रख के एक आर्क बनाइए। आज थोड़ी डिफरेंट बढ़ गई है ये और कुछ ये। अब इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे तो ये आपके पास बन जाएगा एंगल 90 डिग्री का। लेकिन हमें चाहिए एंगल 75 का। यहां तक आपके पास बन गया 90 डिग्री का एंगल और ये बन गया एंगल आपके पास 60 डिग्री का। अगर 75 चाहिए तो आप देखिए 90 प्लस 60 डिवाइडेड बाय 2, मतलब ये 90 और 60 का हाफ लेंगे तो वो आपके पास 75 बनेगा। देखिए कैसे, 90 plus 60 equals to 150 divided by 2 which is equals to 75 degree. तो 75 बनाना है तो उसके लिए पहले आपको 90 का एंगल चाहिए, 90 का एंगल और 60 का ऑलरेडी होगा। 90 और 60, बाय the way यहां से 60 यहां से 90, इन दोनों का अगर हाफ लेंगे, परकार उसी तरह ओपन कीजिए, यहां से ये वाली तो आपके पास आ जाएगी कुछ ऐसे, और ये वाली अगर आप इसे ज्वाइन करते हो तो ये, अब इसको और इस पॉइंट को ज्वाइन करोगे तो वो आपके पास आ जाएगा 75 डिग्री का एंगल। तो 75 बनाने के लिए पहले हमें 60 चाहिए था, फिर हमें 90 चाहिए था। 90 बनाने के लिए हमें 60 और 120 चाहिए थे, उसका हाफ किया तो आपके पास आ गया 90। फिर 90 जब बन जाएगा तो 90 और 60 का हाफ करेंगे तो 75 आ जाएगा, और फिर उस 75 के एंगल को आप एक रे खींच दीजिए, 75 का एंगल बन जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से आपको सिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ एक्चुअली कि 45 का एंगल कैसे बनेगा।
अगर आपको 45 का एंगल बनाना है तो उसके लिए वापस उसी तरह से एक लेंथ लीजिए, सपोज ए बी, और आपको एंगल बी जो है वो मानो आपको चाहिए हो 45 का, या एंगल ए चाहिए 45 का। इस क्वेश्चन के ऊपर आपको एंगल ए चाहिए 45 का, तो आपने ए बी ले लिया 3 सेंटीमीटर्स, वो जितना भी लेंथ है। और बी के ऊपर अगर आपको angle A equals to 45, A के ऊपर अगर 45 का एंगल चाहिए तो थोड़ा सा उसी तरह से प्रकार को ओपन कीजिए, एक सेमी सर्कल ड्रा कीजिए। सेमी सर्कल के जहां से वो लेंथ को स्टार्टिंग पॉइंट से कट कर रहा हो वो 0 डिग्री होगा। इस पे रखने के बाद वापस एक रे खींचिए, वो आपके पास 60 डिग्री होगा। अब ये हो गया 60 डिग्री यहां तक, और ये हो गया आपके पास 0 डिग्री। 60 और 0 का हाफ करेंगे, 60 प्लस 0 और इसका हाफ करेंगे तो 60 over 2 which is equals to 30 degree. आपके पास एंगल आ जाएगा 30। तो यहाँ पे रखिए और एक यहाँ पे रे खींच दीजिए, तो उसी तरह से, और ये, और फिर इसको अगर कट करोगे तो वो कहीं यहाँ पर एक दूसरे को कट करेंगे। वापस ओरिजिन को इस पॉइंट से मिलाइए तो आपके पास ये वाला जो एंगल बन जाएगा, ये एंगल होगा 30 डिग्री। लेकिन हमें चाहिए 45 डिग्री, तो 60 और 30 का अगर हाफ करें तो वो हमारे पास आ जाएगा 45। देखिए कैसे, 60 plus 30 divided by 2 which is equals to 90 over 2, hence 45। तो 45 चाहिए, उसके लिए हमें पता चला कि एक 60 का एंगल ज़रूरी है और दूसरा 30 का। 60 का बनाना बहुत ही आसान है, 60 और 0 का हाफ करेंगे तो 30 आ जाएगा, जैसे अभी अभी सीखा हमने। और 45 जब एंगल चाहिए तो फिर 30 और 60 का हाफ करना है। अब ये 30 डिग्री है और ये आपके पास 60 डिग्री है। इस पॉइंट के ऊपर रखिए और उसको ओपन कीजिए लाइक यूं, और इसका भी ओपन कीजिए तो वो कुछ इस तरह से आएगा। जहां पे ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हो उसको ओरिजिन से मिला के स्ट्रेट लाइन खींच दीजिए, ये आपके पास एंगल बन जाएगा 45 डिग्री। तो 45 भी सीख लिया, 90 भी सीख लिया, 120 भी सीख लिया, 60 भी सीख लिया, 45 भी सीख लिया, 30 भी सीख लिया, 75 भी सीख लिया। मैक्सिमम आपके पास ये एंगल्स बनाना आएंगे, वो हमने सीख लिए हैं। मूव करते हैं इसी क्वेश्चन के लास्ट टू पार्ट्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 3, पार्ट 4, पार्ट 5, ये हमने तीनों डिस्कस कर लिए बाय the way इसी एक वीडियो के अंदर। मूव करते हैं, हाँ देखिए 6 और 7 जो इसके दोनों पार्ट्स हैं वो दोनों के दोनों पार्ट्स एक ही जैसे हैं, जिनके अंदर आपको दो एंगल्स बनाने के लिए कहा हुआ और एक लेंथ दी हुई है। जब एक लेंथ और दो एंगल्स दिए हुए हों तो वहां से हम कैसे बनाएंगे ये भी अभी सीखते हैं। सपोज इसका पार्ट हम फर्स्ट क्वेश्चन का पार्ट ले लेते हैं, कुछ चले 6 ही ले लेते हैं, 6 पार्ट है और इसके अंदर आपको दी हुई है एक length AB 2.5 centimetre, measurement AB equals to 2.5 centimetres. Obviously ये सोल्यूशन ही है।
और एंगल A जो है वो दिया हुआ है 30 डिग्री, एंगल B दिया 105। Angle A equals to 30 degree and angle B equals to 105। देखा वही प्रॉब्लम होगी जो एंगल हमने नहीं सीखा था 105, वही एंगल यहाँ पे बनाने के लिए आ गया। चलें अच्छा है, अभी पहले सीख लेते हैं एंगल 105 कैसे बनाते हैं, फिर उसके बाद इसी को कंटिन्यू करते हैं। सपोज हाँ सीख ही लेते हैं। आप लेंथ ले रहे हो ये, और यहाँ पे अगर आपको एक एंगल बनाना है 105 का, तो बिल्कुल उसी तरह से एक सेमी सर्कल ड्रा कीजिए कुछ इस तरह से, और उसी प्रकार को जितना खुला हुआ है उतना ही रहने देंगे, तो यहाँ पे 60 आ जाएगा। 60 के बाद यहाँ पे आएंगे, फिर आगे जाएंगे तो कुछ ये आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे आ जाएगा 120, 120 और 60 का हाफ लेंगे तो हमारे पास आएगा 90। ये आ जाएगा 6 का अगर हाफ लेते हैं तो वो कुछ लाइक ऐसे और ऐसे, तो इनको ज्वाइन करेंगे तो आपके पास जो एंगल बन रहा होगा वो होगा 90 डिग्री का। ये बनाना हम सीख चुके हैं। अभी हमें चाहिए 105 का, और 120 और 90 का अगर हाफ करते हैं तो 90 प्लस 120, क्योंकि आप 120 का पहले ही बना चुके हैं, वो कुछ ये वाला था, ये वाला 120 है आपके पास, और ये आपके पास 90 डिग्री तक भी हो गया। 90 और 120 का अगर हाफ करते हैं तो ये आप <coughs> 210 डिवाइडेड बाय 2 इक्वल्स टू 105। तो 105 कैसे आएगा? पहले 90 का एंगल चाहिए, फिर 120 का एंगल चाहिए, इन दोनों का हाफ कर लेंगे। 90 एंगल यहाँ पे अभी उसी को रखिए कंपास को, और फिर ये दोनों को इंटरसेक्ट कीजिए, और इसको अगर आप ज्वाइन कर देते हो, ये जो नया एंगल बना है जो हाफ है 90 और 120 का, इसको आगे तक स्ट्रेच कर दीजिए, आपके पास बन जाएगा एंगल 105 का। चलें ये सीख लिया बिल्कुल हमने। इसी तरह से हम अभी ये क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। वैसे तो इसी के ऊपर ये क्वेश्चन पूरा किया जा सकता था, लेकिन मैं चाहता हूं कि हम दोबारा से नीट करते हैं। सबसे पहले आप इसमें स्टेप 1 के अंदर take a length of AB of 2.5 centimeters, क्योंकि उन्होंने हमें बोला ही 2.5 सेंटीमीटर्स है। चलें ये ले लेता हूं मैं, A से लेके B तक, मानो ये A है, ये B है, ये आपके पास आ गया 2.5 सेंटीमीटर्स। उसके बाद वो कह रहे हैं टेक एन एंगल ऑफ, बल्कि यहां से क्यों ना देखें, एंगल A equals to 30, तो आप बनाइए make an angle Angle of 30 degree at A as center. Center A को माने 30 डिग्री अगर बनाएंगे तो पहले तो ये बन गया 60 और फिर यहाँ पे रखेंगे हाफ और इधर हाफ करेंगे तो इन दोनों को ज्वाइन कीजिए, आपके पास बन जाएगा एंगल आ। ये बन गया भैया आपके पास एंगल ए और आपने एक रे स्ट्रेच कर दी आगे तक A to X तक। Center A and take a ray A X। बिल्कुल इसी तरह अभी हमें एंगल बी पे चाहिए 105 डिग्री का, तो बिल्कुल एंगल बी भी बनाइए 105। थर्ड स्टेप के अंदर लिखिए make an angle of 105 degree at B as center which cuts, जो के कट करेगा AX at C। अभी देखते हैं कैसे कट करता है। देखिए उसी तरह हमने हाफ सर्कल लिया, सेमी सर्कल, ये हो गया आपके पास 60 डिग्री, ये हो गया 120 डिग्री, इन दोनों का हाफ लिया तो ये हो गया 90 डिग्री के करीब जी। तो एंगल हम बना रहे 105 का, 90 का एंगल आपको पता है ये 60 डिग्री था, ये 120 था, 60 और 120 का हाफ किया तो 90 डिग्री बना। अब 90 को अगर आप नीचे लेके आओ तो यहाँ तक आपके पास 90 डिग्री बन गया, लेकिन हमें चाहिए एंगल ऑफ 105 डिग्री, तो 105 होगा 90 और 120 के बीच में, तो वो कहीं होगा यहाँ पर। और ये पॉइंट को अगर आप ओरिजिन से मिलाएं और इसी पॉइंट को अगर आप आगे तक स्ट्रेच कर लें तो ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे होंगे पॉइंट सी के ऊपर। तो जहां पर ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो पॉइंट आप सी मान लीजिए और स्टेप 4 के अंदर आप लिख लीजिए which cut at C, point C, join C to बल्कि ये तो ऑलरेडी एक दूसरे को कट कर चुके हैं और ज्वाइन कर चुके हैं, तो that is the required triangle ABC। तो ये आपके पास एंगल ट्रायंगल बन जाएगी। बहुत सिंपल सा था। हो सकता है आपके लिए ये विजिबल ना हो यहाँ तक क्योंकि काफ़ी ऊपर तक चले गया, लेकिन 45 का लेंथ आपने जो बनाया और B का एंगल जो 105 का बनाया ये 45 डिग्री था, बाय the way लिख सकते हैं ये 105 डिग्री था। तो जहाँ पे ये 105 का एंगल और यहाँ पे ये आपका 45 का एंगल एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे वो पॉइंट आपके पास C होगा और इस तरह से A B C ये आपके पास ट्रायंगल बन जाएगी। बहुत ही सिंपल सा था।